Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का मैग्नेट ब्रेन्स के हिंदी मीडियम चैनल पर, और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नतापूर्वक व्याकरण के वीडियोस देख रहे होंगे। जी हाँ, मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा 6वीं से 12वीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोज भी आप आपके फेवरेट चैनल मैग्नेट ब्रेन्स पर एकदम फ्री देख सकते हैं। इतना ही नहीं, हर एक जो वीडियोस आप देखेंगे वो बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा यहाँ पर तैयार किए जाते हैं, वो भी आप जैसे होनहार स्टूडेंट्स के लिए। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं विज्ञापन लेखन का भाग 2, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में भाग 1 हम देख चुके हैं कि विज्ञापन क्या होते हैं, विज्ञापन शब्द का अर्थ क्या होता है, विज्ञापन किस तरह से लिखना चाहिए, कौन कौन सी मुख्य विशेषताएं रहती हैं, आकर्षक बनाने के लिए विज्ञापन में क्या क्या आवश्यक बिंदु होते हैं, सब कुछ हमने प्रीवियस वीडियो में देख लिया है, देखा है ना आपने। तो इसी का भाग 2 कि अब हम समझेंगे उदाहरणों को देखेंगे कि जो भी हमने भाग 1 में उसकी विशेषताएं पढ़ी, उसमें कुछ नियम होते हैं, वो सब जाना। क्या ये जो भाग 2 हम देखने वाले हैं विज्ञापनों के उदाहरण, वो बिल्कुल उससे मैच करते नजर आ रहे हैं। अर्थात जो भी विशेषताएं या खूबियां हमने देखी हैं विज्ञापन या आकर्षक विज्ञापन की, वो यहाँ विज्ञापनों में आपको नजर आ रही है। यही सब हम देखेंगे, क्योंकि इसके बाद आप एकदम vigyapan lekhan में मास्टर हो जाएंगे, मास्टर माइंड हो जाएंगे और बहुत अच्छे पेंटर भी। वैसे भी आप बहुत अच्छे पेंटर्स तो हैं ही। इसी आधार पर आप परीक्षाओं में 5 अंक, जैसा कि अभी तक की परीक्षाओं में 5 अंक का vigyapan lekhan आता ही है, तो आपके 5 अंक समझिए आपकी मुट्ठी में। ठीक है, आइए मेरे साथ शुरू करते हैं vigyapan lekhan के उदाहरण और देखते हैं कि किस तरह से आकर्षक बनाए जा सकते हैं। कम ऑन, देखिए सबसे पहला उदाहरण हम देख रहे हैं, दिवाली के अवसर पर दुकान में लगी सेल की जानकारी लोगों तक पहुंचाने हेतु एक आकर्षक विज्ञापन बनाएं। देख सकते हैं आप, मौका महाबचत का, सेल सेल सेल। हिंदी में अंग्रेजी में आप लिख सकते हैं, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बता दिया था कि शब्द 4 प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। विदेशी शब्दों के अंतर्गत हम अपनी हिंदी भाषा में अन्य भाषाओं के शब्दों को भी जोड़ा गया है, जो कि व्याकरण नियम के अकॉर्डिंग सही है। ठीक है, तो आप अपने vigyapan lekhan में कहीं कहीं थोड़ा सा, ऐसा नहीं है कि सारा का सारा हम फिर अंग्रेजी भाषा या दूसरी भाषा में ही लिख दें, कहीं कहीं जैसे यहाँ देखिए आप हिंदी में सेल लिखा है, अंग्रेजी में सेल लिखा है, फिर यहाँ डिस्काउंट जो शब्द है वो भी अंग्रेजी का है लेकिन हिंदी में लिखा है। ठीक उसी तरह से ये लिखा है कि सभी लेडीज, जेंट्स तथा बच्चों के कपड़ों में 50 से अधिक की छूट, स्टॉक सीमित, जल्दी आइए, कहीं आपके हाथ से मौका छूट ना जाए। और ये रहे यहाँ के चित्र। अब आप सोचेंगे ये तो पूरा फोटो है, हम कैसे बनाएंगे? Don't worry, आप जिस तरह से भी जो भी विषय आपके विज्ञापन लेखन हेतु आया है आपकी परीक्षा में, टेस्ट में या प्री बोर्ड्स में, तो उसमें आप अपने अकॉर्डिंग कुछ कुछ स्केचेस कर सकते हैं, कुछ कुछ आउटलाइन कर सकते हैं, बेहतरीन तरीके से अपने आर्ट को, अपनी कला को विज्ञापन लेखन में दर्शा सकते हैं, ताकि आपको नंबर बहुत अच्छे प्राप्त हो जाएं। ठीक है, समझ में आया ना? राजा एम्पोरियम, शहर का सबसे बेहतरीन शोरूम, कोई ऐसा नाम दीजिए। अब यहाँ पर सिर्फ क्या लिखा है कि दिवाली के अवसर पर दुकान में लगी सेल, दुकान का नाम नहीं दिया है, दुकान का पता नहीं दिया है, किसमें? प्रश्न में। वो सब हमारे मस्तिष्क की उपज होगी कि हम किस तरह की कौन सा नाम लें जो कि एकदम बड़ा सा लगे, आकर्षक लगे और ऐसा लगे विश्वसनीय, जैसे कि जो दर्शक होंगे उनको अपनी ओर लुभा सके। कितना अच्छा, राजा एम्पोरियम, शहर का सबसे बेहतरीन शोरूम, ठीक है। एड्रेस विकास मार्ग, न्यू दिल्ली 12290038, या हिंदी में भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये हो जाएगा इसका विज्ञापन लेखन। अब आप बताइए कि यदि ये विज्ञापन इस तरह से नहीं होता और आराम से कई ऐसे लिखा हुआ कि दिवाली के अवसर पर आपके लिए दिया जाता है, इस तरह से कुछ भी ऐसा यहाँ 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 कुछ अट्रैक्टिव ये स्टार्स नहीं होते या इस तरह से नहीं लिखा जाता, तब क्या इतना आकर्षक लगता, क्या इतना अट्रैक्टिव लगता विज्ञापन की हमारी नज़र वहीं जाती? यही है विज्ञापन की खासियत कि विज्ञापन लेखन में सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है या बातें हैं या जो लेखन कौशल है वो आकर्षक होना चाहिए। राइटिंग भी आप दो तीन तरह की लिख सकते हैं, जैसे कहीं आपने एकदम टिल्टेड वर्ड्स लिख दिया, टेढ़ी टेढ़ी राइटिंग लिख दिया, फिर क्लाउड्स के अंदर लिख दिया, स्टार्स के अंदर लिख दिया। तो यही आपकी कलाकारी है, यही आपकी क्रिएटिविटी है, यही आपकी रचनात्मकता है कि आप कितने अच्छे से अपने विज्ञापन को प्रस्तुत कर सकते हैं। आगे भी चलते हैं और देखते हैं उदाहरण। विश्व पर्यावरण दिवस के लिए एक विज्ञापन बनाए, विश्व पर्यावरण दिवस, ठीक है। एक पेड़ तुम लगाओ, एक पेड़ हम लगाएं, मिलकर धरती को फिर दुल्हन सा सजाएं। यहाँ पर देखिए आप बहुत अच्छे से, मैंने भी कई जैसे स्कूल या जब भी स्टूडेंट्स बनाते हैं इस तरह के, तो बड़े सुंदर तरीके से पर्यावरण संरक्षण, ये जो हमारा विश्व पर्यावरण दिवस है, इसमें बहुत ही अच्छे से आप लोग बनाते हैं। तो उसी आर्ट को, उसी कला को आपको विज्ञापन के रूप में यहाँ पर उकेरना है, ताकि जो भी आपकी कॉपी करेक्ट करेंगे या करेक्शन होंगे, परीक्षक होंगे, वो बहुत अच्छे से आपको अंक दे ही दें। और मैं तो कहती हूँ कि अंक देने पर मजबूर हो जाएं, ठीक है। आप इस तरह से बना सकते हैं पेंसिल। अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि ज़रूरी तो नहीं कि कलर्स या उनका यूज़ कर सकें, हम कलर पेन यूज़ कर सकें, तो बिल्कुल आपके मस्तिष्क में ये सही सवाल है। और होता क्या है कि जो भी बोर्ड्स के नियम होते हैं वो एडमिट कार्ड में भी लिखे रहते हैं, और आपको इतना है कि जो वहाँ लिखा है, जो बोर्ड्स हमें कहता है कि हम इस तरह के पेन या ब्लू या ब्लैक बॉल पेन का यूज़ करेंगे, तो हमें उन्हीं का यूज़ करना है। अब मैंने देखा है बच्चे कलर्स या जो भी हमारे पेन्स रहते हैं ना, उनसे भी बहुत अच्छी शेडिंग देकर अपने विज्ञापन को तैयार करते हैं। मुझे पता है आप बहुत क्रिएटिव हैं, तो किसी तरह की चिंता मत कीजिए, बस अपने मस्तिष्क में इस तरह की कुछ पंक्तियां, कुछ कोटेशंस, कुछ कहावतें, है ना, कुछ ऐसे नए नए शब्द यहाँ पर रखिए ताकि वहां पर तुरंत आपको याद आए और यूं आप विज्ञापन रेडी कर दें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, और कौन सा है?
स्कूल में शिक्षकों की भर्ती हेतु एक विज्ञापन बनाएं। अब स्कूल में शिक्षकों की भर्ती, तो जॉब अलर्ट, नौकरी, एक बॉक्स में तो बनेगा ही बनेगा, जो कि हम vigyapan lekhan भाग 1 में देख चुके हैं कि विज्ञापन लेखन के किस तरह के नियम होते हैं, कैसे लिखना चाहिए। जो भी आपकी परीक्षा की कॉपी है उसके अंदर ही आप एक बॉक्स बनाएंगे, बॉक्स के अंदर आप विज्ञापन भी लिखेंगे और उसके बाद आप इस तरह से लिखेंगे। कोई भी नाम आप दे सकते हैं, ठीक है। Saraswati public school, Moradabad road, Rampur, Uttar Pradesh, contact number 97, इस तरह से आप लिख सकते हैं। आवश्यकता है अनुभवी शिक्षकों की, किसके लिए, कौन सी PRT चाहिए, TGT चाहिए, PGT चाहिए, कौन से टीचर्स चाहिए, तो वो भी लिखना पड़ेगा। मैथ्स PGT एक टीचर चाहिए, साइंस PGT एक चाहिए, हिस्ट्री PGT 2 चाहिए, SST TGT एक चाहिए, हिंदी PRT एक चाहिए, ठीक है। तो अनुभवी शिक्षकों को प्राथमिकता दी जाएगी। आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 मार्च 2020। ये अपने हिसाब से लिखना है, ऐसा नहीं है कि वहाँ प्रश्न में लिखा रहेगा। वहाँ प्रश्न में सिर्फ आपको विषय दिया जाएगा कि इस पर आपको विज्ञापन लेखन तैयार करना है। बाकी सारी क्रिएटिविटी आपकी होगी कि आप किस तरह से विज्ञापन लेखन करेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। छाता के लिए एक विज्ञापन। अब छाता यहां पर दिख रहा है, तुरंत हमारी नजर कहां जाएगी? इस छाते पर, और बिल्कुल हम समझ जाएंगे कि ये छाते का ऐड है, छाते का ही विज्ञापन है। मेघा छाता, एकमात्र भरोसेमंद छाता। दिखाना होगा शब्दों से, दिखाना होगा शब्दों की सहायता से कि हम जो कह रहे हैं उस पर आप भरोसा कीजिए, तो भरोसा कीजिए के लिए भरोसा शब्द लिखना होगा, ठीक है। खूबसूरत रंग व डिजाइन में उपलब्ध, छोटे बच्चों के लिए कार्टून वाले छाते भी उपलब्ध। बहुत ही सस्ते दामों में एक से खूबसूरत छाते उपलब्ध हैं। बहुत ही सस्ते दामों में एक से एक खूबसूरत छाते उपलब्ध हैं। जल्दी आइए, मौके का फायदा उठाइए। स्टॉक सीमित, 10% ऑफ, ठीक है। एड्रेस भी लिख सकते हैं आप, एड्रेस भी लिखिएगा कि पता कोई भी दे दीजिए, 825/A ये मार्ग और 000 पिन कोड लिख दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से वो शॉप का एड्रेस हो जाएगा, ये छाते का एड्रेस है, ठीक है। अब है उदाहरण, क्या है यहाँ पर, क्या दिख रहा है? पेंसिल। उदाहरण नंबर 5, ABC pencil बनाने वाली कंपनी की बिक्री बढ़ाने के लिए आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। वहां आकर्षक नहीं भी लिखा होगा तब भी आपको आकर्षक विज्ञापन ही बनाना है। ऑफर, सेल, सेल। विद्यार्थियों की पहली पसंद XXX या ABC pencil. आकर्षक लिखावट के लिए आज ही ले आए यदि वहां लिखा है ABC तो यहाँ भी ABC होगा। ABC pencil, एक बॉक्स पेंसिल के साथ पाएं और एक और पेंसिल, रबर और शार्पनर मुफ्त। अब एक पेंसिल पैकेट के साथ एक और पैकेट मुफ्त, जल्दी करें, ऑफर सीमित समय के लिए, ठीक है। यदि वहां पेंसिल का नाम लिखा है तब ठीक है, नहीं लिखा है तो आप XXX pencil लिख सकते हैं, ठीक है। समझ में आया ना। जब भी किसी का नाम नहीं दिया जाता, जैसे हम पत्र लिख रहे हों या संदेश लेखन भी हम जब लिखते हैं या फिर कुछ भी लिखते हैं, तो काल्पनिकता के लिए हम आ बा सा का खा गा, है ना, इस तरह से लिखते हैं। तो यहाँ पर भी यदि नाम नहीं दिया है तो आप XXX लिख सकते हैं, ठीक है। अगला, आधे दाम पर बेच रही पुस्तक बुक स्टोर के बारे में आकर्षक विज्ञापन। आधे दाम पर एक शॉप पुस्तकें बेच रही है, उसका आकर्षक विज्ञापन बनाना है। आधे दाम पर पुस्तक प्राप्त करें, XXX book store, offer 5/1/2010 तक ही सीमित। मतलब उन्होंने यहाँ पर तिथि भी निश्चित कर दी कि बस इतनी ही। अब ये हमें अपने आप से देखना होगा। खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, आप चाहें तो इस खुशखबरी को 3 बार लिख सकते हैं, चाहे तो यहाँ यहाँ, जैसे कि देखिए, है ना, यहाँ भी लिख सकते हैं खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी, यहाँ भी आप लिख सकते हैं आराम से बिल्कुल। बुक स्टोर लाया है कक्षा 1 से 7 तक की किताब मूल कीमत से आधे दाम पर, गरीब बच्चों के लिए विशेष छूट, या जिस मतलब ये विशेष छूट है, स्पेशल। पता देख लीजिए आप, दुकान नंबर इतना है, ABC नगर XYZ, और यहाँ पर कुछ बुक्स के चित्र दिख जाएंगे तो वो और भी आपको क्लियर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना कि हमें जब भी हम विज्ञापन लिखेंगे तो उनमें हमें सबसे पहला है कि जो है विज्ञापन हमारी कॉपी के अंदर एक बॉक्स में आएगा। बॉक्स में जो भी विषय है उससे संबंधित हम चित्र जरूर बनाएंगे, चित्र जरूर बनाएंगे। मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि पहला जो हमारी दृष्टि है वो चित्र पर जाती है, और चित्र पर जाते ही फिर हम उसके अंदर कुछ भी लिखते रहेंगे, क्योंकि 25 से 30 शब्द हमें लिखना भी है। तो और सारे शब्दों को मिलाकर, ऐसा नहीं है कि आपके बॉक्स के अंदर जो शब्द लिखे हैं या क्लाउड्स या स्टार्स के अंदर शब्द लिखे हैं उनको काउंट नहीं किया जाएगा। सारे के सारे, जैसे दुकान का पता है, मोबाइल नंबर है, इन सब को मिलाकर 25-30 शब्द हो जाना चाहिए और वो हो ही जाते हैं, ठीक है। चित्र जरूर बनाएं, लेकिन प्रैक्टिस कीजिएगा। अगला है, अपने एक पुराने घर को बेचने संबंधी विज्ञापन का उदाहरण लगभग 30-35 शब्दों में तैयार कीजिए। बड़े शहर में बना बनाया घर खरीदने का मौका, जबरदस्त मौका, और उसके बाद हम लिख सकते हैं इस तरह से विस्मयादिबोधक चिन्ह, है ना, इस तरह से सेल, और क्या एक छोटा सा घर का डायग्राम बना दे, जैसा भी आपसे बनते बने। आप कहेंगे ये तो पिक है, तो उसकी तरफ मत जाइए, बस हमें ये देखना है कि आखिर vigyapan lekhan के नियम क्या हैं, किस तरह से हमें लिखना है। सपनों के शहर मुंबई से क्या है, सपनों के शहर मुंबई से मात्र 20 किलोमीटर की दूरी पर 400 वर्ग गज में बना 2 मंजिल योग्य बेहतरीन घर खरीदने का मौका। मंजिल की लोकेशन है XX गली, अस्पताल के पास, हाउस नंबर इतना, मोबाइल नंबर ये दिया है, कुछ भी दे दिया है, ठीक है। और नहीं तो फिर हम एक्स स्टार्टिंग के 2-3 डिजिट लिख के XXX भी कर देते हैं, तब भी वो सही माना जाता है, ठीक है। तो इस तरह से हम विज्ञापन बना सकते हैं। कलर्स में अट्रैक्टिव दिखता है, ये आपका बिल्कुल कहना सही है कि कलर्स होते हैं तो अपने आप आकर्षक दिखता है, लेकिन यदि कलर्स नहीं परमिट किए जाएंगे बोर्ड के माध्यम से तो कोई भी कलर्स नहीं भरेगा। जब कोई भी कलर्स नहीं भरेगा तो आपका कंपटीशन इसी तरह से होगा। कंपटीशन मतलब कि अंक उसी प्रकार से दिए जाएंगे, ठीक है। तो चिंता नहीं करना है। जमीन बेचने हेतु एक विज्ञापन, बिकाऊ भूमि एवं भूखंड। 25 एकड़ कृषि योग्य भूमि, रजिस्ट्री वाली जमीन बिकाऊ है। पता 213/60, विकास मार्ग, नई दिल्ली, संपर्क करें। ये मैंने कहा था ना, स्टार्टिंग के 2-3 डिजिट लिख के आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो ये भी एक भूखंड मतलब प्लॉट्स, ठीक है। तो ये सारी वहां पर जाएगी। और आपके सपने को करे साकार, इस तरह से कुछ आप शब्द लिख सकते हैं, कहावतें लिख सकते हैं जिससे और भी आकर्षक लगे, ठीक है। पानी बचाएं पर एक विज्ञापन बनाएं। पानी बचाना है, पानी बचाएं जीवन बचाएं, जल की एक एक बूंद है अमृत समान, इसको बचाना है हम सबका काम, प्लीज सेव मी। अब यहाँ पर एक वाटर ड्रॉप बनी हुई है, एक टेप बना हुआ है, और वो ये आपको भली भांति पता है कि ये जो है प्लीज सेव मी कौन कह रहा है, वो बूंद, ठीक है। Save water for future generation. इस तरह से आप कुछ कुछ अन्य भाषाओं के शब्द, अर्थात हम अधिकतर क्योंकि अंग्रेजी ही हमारी द्वितीय भाषा है तो उसके हम शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, इनको आगत शब्द भी कहते हैं। तो कहीं कहीं आप यदि अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग करते हैं तो उनमें आपके अंक नहीं कटेंगे, इससे आप बेफिक्र रहें, निश्चिंत रहें, ठीक है। समझ में आया? चित्र हमें आधी बात बता देता है कि संबंधित किससे है विज्ञापन, इसलिए चित्र जरूर बनाएं ताकि चित्र के माध्यम से आपका जो देखने पर एक छवि, प्रथम कहते हैं ना फर्स्ट इंप्रेशन, वो हो जाता है कि किस तरह से हमें बनाना है। और जो भी आपका टाइटल होगा, जो भी विषय आपको दिया जाएगा, वो सबसे ऊपर थोड़े बोल्ड लेटर्स में लिखे हैं, अर्थात चाहे तो आप यदि ब्लैक पेन आप यूज कर सकते हैं तो ब्लैक पेन से लिख दें टाइटल, ठीक है, उसके नीचे अंडरलाइन कर दें, ठीक, और बाकी का ब्लू से, फिर स्टार्स या बनाए वो आप ब्लैक से कर दें, उसके अंदर ब्लू से लिख दें, या ब्लू से कर दें उसके अंदर ब्लैक से लिख दें। तो ये सारी समझदारी हमारी है और आप देख रहे हैं कि विज्ञापन हम किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है।
आशा करती हूँ आपको उदाहरणों की सहायता से बहुत कुछ समझ आया होगा कि हाँ, विज्ञापन इस तरह से बनाए जा सकते हैं। और इसके बाद भी यदि कोई डाउट हो, कोई भी संदेह हो, प्रश्न हो आपके मस्तिष्क में, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स पर लिखिएगा, हम उसका उत्तर ज़रूर देंगे। इसी तरह से मैग्नेट ब्रेन्स हर एक विषय के वीडियोस आपके समक्ष प्रस्तुत करते हैं और हमारा प्रयास यही रहता है कि आपकी हर एक जिज्ञासा को शांत किया जाए। आपको पता है मैग्नेट ब्रेन्स भारत का नंबर 1 प्लेटफॉर्म है जो देता है कक्षा 6वीं से 12वीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन एकदम फ्री। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं फ्री। अब जैसे बात की जाए कि कौन कौन सी परीक्षाओं के वीडियोस हैं, तो बिल्कुल आप सुन सकते हैं NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET और भी UPSC, SSC, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस। चलते हैं हम विषय पर कि आप अपनी विषय के वीडियोस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में देख सकते हैं। It's depends on you कि आप हिंदी मीडियम में देखना चाहते हैं या इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। जैसे हम कक्षा क्लास 10th की बात करें तो आप मैथ्स हुआ या गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान या फिर सीनियर सेकेंडरी की बात करें 11वीं 12वीं की, तो रसायन विज्ञान या भौतिक विज्ञान, इन सब के वीडियोस आप हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं। ये एकमात्र प्लेटफॉर्म है, समझ में आया? तो ये जो वीडियोस हैं उनका लाभ ज़रूर उठाएं। अब किस तरह से सर्च करना है, मान लीजिए आपको देखना है कोई भी एक वीडियो, जैसे मान लीजिए हिंदी का ही देखना है तो class 10 hindi क्लिक करेंगे आप। क्लिक करते ही आपके समक्ष आ जाएगा हिंदी का वीडियो। और अब उस हिंदी के वीडियो में भी आपको क्या देखना है, क्या मीन्स हर एक को प्लेलिस्ट पर आप जाएंगे तो सब पॉइंट्स हैं वहां पर कि आपको क्या देखना क्या है। क्या आप NCERT CBSE पर आधारित पाठ्यक्रम देखना चाहते हैं, पाठ का क्रम अनुसार सारांश देखना चाहते हैं, या NCERT solutions देखना चाहते हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न देखना चाहते हैं, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन देखना चाहते हैं, जो भी आपको देखना है जस्ट क्लिक ऑन that, आपके सामने वीडियो आ जाएगा। मान लीजिए आपको पाठ्यक्रम देखना है, क्लिक किया, क्लिक करते ही पाठ्यक्रम का वीडियो आपके सामने आएगा जिसमें आपके दोनों कोर्सेज, तो हाँ ध्यान से सुनिए कि course a में जिसमें पाठ्य पुस्तिकाएं कौन कौन सी हैं, क्षितिज और कृतिका भाग 2। बात करते हैं हम कोर्स बी की, तो कोर्स बी में स्पर्श और संचयन भाग 2 हैं, क्योंकि इनका भाग 1 हम 9th कक्षा में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इन चारों पुस्तकों का विवरण और साथ ही साथ काव्यखंड, गद्यखंड, लेखक कौन है, कवि कौन है, कवयित्री कौन कौन शामिल है, कौन से चैप्टर में आप क्या पढ़ने वाले हैं, ये भी परिचय दिया है। इस वीडियो को देखकर आपको मैं इतना भरोसा दिलाती हूं कि आपको पाठ्यक्रम से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं रहेगा। तो आराम से ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिए ताकि आप साल भर एकदम आत्मविश्वास के साथ हिंदी की पढ़ाई कर सकें, ठीक है। जब आप वीडियो देख लेंगे तो इतना तो मैं पक्का कह सकती हूँ कि आपको वीडियो पसंद भी आएगा, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी वीडियोज़ रिलीज़ हों उनका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता जाए, ठीक है। कम्युनिटी पोस्ट पर भी अपडेटेड रहिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको प्राप्त होती रहे। शेयर करना मत भूलिएगा। जिस तरह की बेस्ट ऑनलाइन एजुकेशन का लाभ आप ले रहे हैं उसी तरह से आपके और भी फ्रेंड्स हैं, परिचित हैं, वो भी ऑनलाइन फ्री एजुकेशन का लाभ उठा सकें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.